हमारे संबिधान में अनुछेत 15 में एक सब क्लॉज है जिसमें क्लॉज 4 में फिर 16 के क्लॉज 4 में रेजरवेशन का अधिकार है राज्य को स्टेट कोई अधिकार है कि वो आरक्षन दे सकता है एक निरणे में आयार कोलो का निरणे आया था कि हम नवी अनुसूची में डालने के बाद भी इसका जुडिशल रिभ्यू on the ground of doctrine of basic structure यानि संबेधान का जो अधारबुत धाचा है उसका एक सिद्धान्त है उस अधार पर इसकी समिक्षा की जा सकती है और जदि किसी मौलिक धिकार का भी हनन होता है तू सांधार पर भी इसकी समिक्षा होगी तो नवी अनुसूची में डालने से भी यह नहीं हो जाएगा कि बिलकुल लौ नाव न्याइक समिक्षा के परे चला जाएगा तो मेरे ख्याल से बिहार सरकार बिहार के राज्य सरकार की समस्या बनी रहेगी नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब सिटीस मैं हूँ आपके साथ सौरवराज बिहार में हाल ही में आरक्षन का दायरा बढ़ा दिया गया है मामला हाई कोड तक पहुँची गया है लेकिन बिहार सरकार ने इस मामले को जो आरक्षन बढ़ाया गया है उस मामले को केंदर सरकार के पास भेजी है कि इसे नौमी अनुसूची में डाला जाए सम्विधान के नौमी अनुसूची में इसकी उपर बात करने के लिए कानून के जानकार अलोक कुमार रंजन है इनसे बात करेंगे कि आखिर सम्थान की नौमी अनुसूची क्या है आखिर नितीस कुमार इसे आरक्षन जो बढ़ाया गया इसे नौमी अनुसूची में क्यों डालना चाहते हैं बिहार में जो पहले संवेधान संसोधन के द्वारा डाला गया था नवी अनुसूची कैसी ब्यवस्था है जिसके तहट जदी किसी विधी को नवी अनुसूची में डाला जाता है तो वो न्याइक समिक्षा के परे हो जाता है हलाकि इस पे भी एक वाद आया बाद में जिसमें सुप्रम कोट ने असपस्ट कर दिया कि देखे नवी अनुसूची में डालने से आपका काम समापत नहीं हो जाता उसने असपस्ट कर दिया एक निरणे में आयार कोलो का निरणे आया था कि हम नवी अनुसूची में डालने के बाद भी इसका judicial review on the ground of doctrine of basic structure यानि संबेधान का जो अधारबुत धाचा है उसका एक सिद्धानत है उस अधार पर इसकी समिक्षा की जा सकती है और जदि किसी मौलिक अधिकार का भी हनन होता है तो साधार पर भी इसकी समिक्षा होगी तो नवी अनुसूची में डालने से भी ये नहीं हो जाएगा कि बिलकुल law नाव न्याइक समिक्षा के परे चला जाएगा लेकिन हाँ नवी अनुसूची प्राकर का ढाल है एक प्राकर का सिल्ड है जिसमें डालने से आपका law सुरक्षित हो जाता है कुछ हद तक नितीस कुबार ने जिस प्रस्ताप को कैंदर सरकार के पास भेजा कैंदर सरकार माल लेगी उस प्रस्ताप को दिए ये कहना तो अभी बिलकुली असपस्त नहीं हो पाएगा कि केंदर सरकार ये तो उसका निरणे होगा इसमें राजनीती भी होगी इसमें बेदी ब्यवस्ता भी है आपको पता होगा सावरब जी ऐसा ही एक बार तमिलनाडू में हुआ था और तमिलनाडू में भी रेज तरवा संवेधान संसोदन 76th Constitutional Amendment से नवी अनुसूची में डाला और नवी अनुसूची में डालने के बाद उस पर कोई विसेश कारे नहीं हुआ और 69% रेजरवेशन तमिलनाडू में लाग हुआ लेकिन मैं आपको एक और बात बताओं तमिलनाडू सरकार ने एक और प्र प्रियास किया उस को सर्वोच्य नयायाले ने निरस्त कर दिया और ऐसी घटना मैं आपको बताओं महरास्तर में हुए जिसमिलनाडूतम छैलेंज परसंट से बढ़ा करे 68% करने का प्रियास किया गया बट उसको भी सर्वोच्य नयायाले ने खारीज कर दान नौमे यह आधारबुध सन्रचना का पाठ है, जिसको हम लोग अंगरी जी में टॉक्ट्रिन आप बेसिक फीचर कहते हैं, संबिधान का बेसिक फीचर होता है तो संबिधान का बेसिक फीचर का अंग है जुडिशल रिव्यू जिसको हम लोग हिंदी में न्याइक समिक्षा कहते हैं तो न्याइक समिक्षा उसके बावजूद भी हो सकता है नियाईक समिक्षा संबिधान के द्वारा दिया गया सर्वोच्य नियायले का उच्छ नियायले का एक अधिकार है कभी नहीं चाहेगी सर्वोच्य नियायले किस अधिकार को समाप्त कर दें देखें वहां भी एक परकार का संघर्स है तो इसलिए वो इस बात को नहीं मानेगी कि नवे अनुसूशी में डालने के बाद बिल्कुल नयाइक समिक्षा के परे चला जाएगा तो मेरे ख्याल से बिहार सरकार, बिहार के राज्य सरकार की समस्या बनी रहेगी लेकिन जो आरक्षन का डायरा बढ़ाया गया, उसका याचिका डायर हो गई है, वहाँ पर हाई कोट लोग पहुँच गए है इसके खिलाप में जी बिलकुल मुझे भी यही जानकारी मिली है, कि हाई कोट में याचिका लाई गई है, बट याचिका भी सुची बद नहीं हो पाई है, वहाँ के महादिवक्ता को, एडवोकेट जेनरल को भी उसकी परती भेज दी गई है, अब उसको उपर चीप जस्टिस सहाब निरने लेंगे और फिर वह याचिका सुची बद की जाएगी और उस पर सुनवाई आगे की होगी, क्या हो सकती है, थोड़ी बहुत कुछ आप जानकारी दें, क्या सुनवाई हो सकती है, मैं जो समझ पाता हूँ, संविधान की जो मेरी अपनी समझ है, संविधान बड़ा दे सकता है, उसमें आरक्षण की सीमा कहीं नहीं लिखी गई है, बड़ा आरक्षण की सीमा की जदी बात करें, तो इस पर सर्वोच नयायाले ने नौ जजजेज के खंड पीठ नेक नर्ने दिया, नाइन जजजेज का बेंच, उसने अस पस्ट रूप से कहा, कि देगें कि किसी भी प्रकार का रेजर्वेशन 50% से जादा नहीं होना चाहिए, अब लोग कहते हैं कि EWS का रेजर्वेशन 10% हो गया, EWS का रेजर्वेशन संसोधन दारा लाया गया और EWS के रेजर्वेशन का आधार कास्ट नहीं है, ये आर्थिक आधार पर आर्थिक पिछरे पन के आधार पर दिया गया, आरक्षन ने थे एक अलग कैटेगरी बना दी गई, जिसको आज की समाज के परिपरिक्ष में देखा जाते, एक उचित निरणा है, मिलना चाहिए, एकॉनोमिकली वीकर सेक्षन को वो कहां जाएंगे, लेकिन लोग यहां तो यह कहा रहें कि वो एक डाटा के अधार पे दिया गया, यहां पे भी एक साइंटिफिक डाटा है विहार सरकार के पास, उसके अधार पे यह आरक्षन बढ़ाई गई, नहीं आप बिलकुल सही कह रहें, लेकिन इसी में एक बात आती है कि क्या यह प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन यह की गई थी और मैं आपको बताओं इतिहास के पन्ने में ले जाओं तो आपको बताओं कि फिर इसको नरष्त कर दिया गया था, इसको यहां की लोगों ने नहीं माना था, प्रुपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को नहीं माना गया था, तो यह बात उचित नहीं है का आप ये कह दे कि मेरी जन्रशंख्या बही 25% है मैं EBC हूँ तो मुझे 25% reservation मिलना चाहिए ये बात तार्किक नहीं है ये विदी सम्मत नहीं है संभिषान सम्मत नहीं है इस पर अध्यन करना होगा सुप्रियम कोट इस निर्णय पर आएगा और जो मेरी समझ कहती है कि 60% already reservation अब और ये आनुपातिक प्रतनिदत नहीं है इसलिए मुझे तो पूरा संभावना है पूरा सक है कि इस प्रस्ताव को सायद सर्वोचनियाले न माने है लेकिन अब तो लोग ये कहते हैं कि जिसकी जितनी आवादी उसे उतना भागिदारी मिलने की जरूरत है मतलब ये क्या सम संगठित नहीं हो पाएगा आप लोगों को उसके रेजर्वेशन में उसके प्रपोर्शन में बांट रहे हैं ये समाज सबका है ये देश सबका है जहां तक बात पिछड़े लोगों को आरक्षन देने का था तो हमने संभिधान जब बनाया तब से आज तक आरक्षन चला रहा है वो भी हमारे भाई बहन है उनको आरक्षन मिलना चाहिए मिलता रहा है लेकिन एक सीमा के अंतरगत आपके घर में भी कोई पिछड़ा हो कोई विद्यारती कमजोड हो तो हम लोग उसकी साहेता करते हैं एक परिवार है भारत देश बिहार राज भी परिवार है वो बात सही है लेकिन आप उनको अधिक ना आरक्षन दे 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 या अधिक सीटे दे दे तो अब इसली जो बाकी लोग होंगे और सुप्रिम कोट ने अपने करने में कहा भी था कि देखिए आप बैक्वर्ड लोगों को रिजर्वेशन देने के उत्साह में जो बाकी लोग है उनके हक को ना मारें ये समता मूलक समाज है समाज में समता का निर्मान करना है जातिकत रूप में आरक्षन दे करके जातिके इस विद्वेश को इस जहर को फैलाने की जरुत नहीं है इसलिए खुले मंद से सोचने की जरुत है और मुझे लगता है कि सर्वोच्छ न्याया या बिहार सरकार या केंदर सरकार इस पर खुलें मंद से निर्णे रहेगी पूरी चर्चा होगी देश में फिर उस पर कोई उच्छत में रहने होगा चलिए सुक्रिया सर थैंक यू धन्यवाद